अब को मेरी जैमसी की, ये सिस्टर का नाम कवल जीद कौर है, ये अमरिसर, बटाला रोट, विलिज, मुदल के रहने वाले हैं, ये सिस्टर की बहुत बड़ी गवाई है, ये सिस्टर बताते हैं के जब इनकी मेरिज हुई, उसके बाद इनकी एक बेटी हुई, फिर दूसरी तब तक तो ये खुश थे, उसके बाद फिर तीसरी बेटी हुई, और इनका परिवार परिशान हुए, कि अगर बेटा होता तो अच्छा था, फिर इनको किसी ने बताया कि आप ये धार्मिक्ता करो और आपके बेटा होगा, इन्होंने वो धार्मिक्ता को बड़े मन से कि यहां ये धार्मिक्ता करते थे, उन्होंने इनसे पैसे भी मांगे, किसी ने पांच हजार, किसी ने दस हजार, ये सब करने के बाद भी इनको कोई फल ना मिला, फिर इनको बेटी ही हुई, फिर इनको किसी ने किसी मैडिसन के बारे में बताया, कि ये खाने से आपको बेट इन्होंने मैडिसन भी बड़े मन से खाई कि इस बार मेरे बेटा हो वो खाने के बाद भी इनके बेटी ही हुई और टोटल इनके शे बेटियां हो गई थी उनमें से चार बेटियां इनके पास थी और दो बेटियां इन्होंने रिष्टेदारों को दे दी और फिर ये बहुत परिशान हुए के हमारे पैसे भी बहुत खर्च हो गए है और फिर भी हमें बेटे का फल नहीं फिर ये सिस्टर को किसी ने प्रभू येश्जु मसी के बारे में बताया और ये सिस्टर आर आर मिनिस्ट्री में गए और ये लगातार जाते रहे तब ये सिस्टर प्रेगनेट थे उसके बाद इनकी मीटिंग प्रभु के दास के साथ हुई इन्होंने अपने बारे में सब कुछ प्रभु के दास को बताया और ये भी कहा कि मैं बहुत डर गई थी कि कहीं सात्मी भी बेटी न हो जाए इसलिए मैंने बच्चे को रिमूव क करने के लिए किट खाली है और प्रभु के दास ने ये सिस्टर को बोला कि आप प्रभु में विश्वास रखें और प्रभु आपको बेटी के साथ ब्लेस करेंगे और जो किट आपने बच्चे को रिमूव करने के लिए खाई है उसका आपके बच्चे को कोई नुकसान न और प्रेर में लगातार बने रहो परमेश्वर आपको बेटे के साथ ब्लेस करेंगे और ये सिस्टर ने वैसा ही किया ये सिस्टर लगातार प्राथना में बने रहे और जिस बच्चे को रिमूव करने के लिए इन्होंने किट खाई थी आज उसी प्रेगनेंसी से को बेटे के साथ ब्लेस किया आईए इनकी गवाही इनसे सुनते हैं मेरे विलिया इससे ब्लेस किसे ने पांच पांच देता जेने दास मंगै दास देता फिर विसा नो बेटे हार फालो के ते हो ने भी मिले यह सारा कुश करन दे बाद भी मेरे चौथी बेटी पैदा होई है मैं और में थे शाङभि पैटी हैं मैं नों लुँआ है सदाई मेरा पती असी काफी जाधा आ शारे जाने परशाण रहाया लाग पै पर फिर सामों ऐसी ने दसपाई कि द्वाई घॉ नन आल तोन बेटा होगा मैं पर फिर दसेवी बेटी परावी क्यों दोते किoken Thats प्रभु येश्व बारे में दस्या, फिर मैं मुदल चर्च गई, मुदल चर्च जद जान्दी सी, उन्ना दिना दे वेचवी मैं प्रेगनस सी, फिर मेरे मान ची चाख काया के मेरे सतवी बेटी ना हो जे, बच्चे नू गरोण वास्ते मैं केट खाली, फिर मेरे प्रभु अपने बारे सारा कुझे दस्या, फिर में बच्चे नू गरोण वास्ते केट खाली या, के मेरे सतवी बेटी ना हो जवी, और उन्ना ने कहा के तुही प्रभु ते विश्वास करो, जेडी केट तु सखा दी या, वो केट ता डल, कोई नगसान नी करेगी, ता नू बेट जेना प्रभु बलेस कार चुके है, और उन्ना ने मिनो एवी किया, कि तुही अपने बेटे दा ना सोचो, ते ले आके मिठा वंडू, मैं काफी ज़्यादा रान होई, कि मैंने था हमाते गई, मिनो किसे ने नी किया ही, कि अपने बेटे दा ना सोचो, फिर प्रभु दे तासले में बैबल देविच वकोज बचंद से ते उना ने वी किया कि तू अपने लिए दुआ करेया कर और उससे तरह में दुआ करनी शुरू की ती मैं दुआ देविच लगाता हुर प्रातना देविच लगाता हुर बड़ी रही ते अज में नो प्रभू ने बेटेना बल इस गवाई देली में देल तो प्रभूदा ता नवाद कर दिया प्रभूदे दासदा भी ता नवाद कर दिया मेरे विलो सारे नो जैम से लिए